ये है दिल्ली दर्पण।
कर्मचारियों का जो वेतन दे रहे हैं आज वो घोषणा कर रहा हूँ। सारे कर्मचारियों को जो आज हम Salary जारी कर रहे हैं वो घोषणा कर रहा हूँ, उसके बाद आधा घंटा देना।
आज 27 जनवरी को सामान्य सदन का आयोजन रखा गया था, लेकिन सदन के अंदर हंगामा हुआ। सदन के बाहर भी हंगामा चल रहा था, बाहर कर्मचारी हंगामा कर रहे थे, अपने वेतन की मांग कर रहे थे, ढोल नगाड़े लेकर वो पहुंचे थे। और अंदर जब सदन शुरू होना था उससे पहले ही आम आदमी पार्टी ने जो हंगामा है वो करना शुरू कर दिया। पोस्टर बैनर उनके हाथ में थे, महापौर लगातार उन्हें नीचे उतरने की जो आदेश थे वो दे रहे थे, लेकिन बावजूद इसके हंगामा जारी रहा। लेकिन इस बीच जो सबसे खुशी की खबर रही वो ये रही कि जो निगम कर्मचारी है उनका कुछ वेतन भी जारी हुआ है। महापौर हमारे साथ मौजूद हैं, जेपी जी, उनसे बात करते हैं। जेपी जी, पहले तो हम ये जानना चाहेंगे, हंगामा बाहर भी था, अंदर भी था, आपको सदन तक पहुंचने में कड़ी मशक्कत करनी पड़ी, रोष बहुत है कर्मचारियों के अंदर, क्या कहेंगे?
देखिए, इस रोष का कारण सिर्फ एक ही है, दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार। क्योंकि सरकार ने बड़े ही तरीके से निगम कर्मियों के अंदर एक भ्रम पैदा कर दिया कि हमने 938 करोड़ रुपया आपके वेतन के लिए दे दिया है, जबकि 938 करोड़ रुपया जब वो शोर मचा रहे थे चिल्ला चिल्ला के मंत्री जी कि सिर्फ वेतन वेतन के लिए दिया है, जब वो पता लगा कि वो पैसा तो हमारा जो लास्ट क्वार्टर आता है जिसमें हमारा जनवरी से मार्च तक का समय होता है, उस क्वार्टर का पैसा है। तो दिल्ली सरकार ऐसा भ्रम क्यों फैला रही है? लेकिन आज हमने अपने सभी कर्मचारियों को लगभग 516 करोड़ रुपए वेतन के रूप में दिए, लगभग 400-500 करोड़ रुपए का बैकलॉग और है। हम प्रयासरत हैं कि वो पैसे की व्यवस्था और करके जो कर्मचारी अभी रह गए हैं, जिनका भी 2 महीने का 3 महीने का वेतन बकाया है, उनको भी जल्दी से जल्द पूरा वेतन मिले और सब एट पार आ जाएं। क्योंकि कर्मचारियों के अंदर जो रोष है वो उनका जायज़ है, लेकिन निगम हम सबकी है। आज हमने सफाई कर्मचारियों को 228 करोड़ रुपए इस महीने के अंदर वेतन के रूप में दिसंबर तक का दिया है। हमारे जो अध्यापक हैं उनको 124 करोड़ रुपए 2 महीने का वेतन दिया है। ऐसे हमारे जो पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सिस हैं, उनको हमने 3 महीने का वेतन दे दिया, जिसमें अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक का क्लियर हो गया। तो अस्पतालों में सभी पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सिस, उनका वेतन पूरा चला गया। ऐसे हमारा जो अन्य जो ग्रुप है, चाहे सी ग्रुप है चाहे डी ग्रुप है, उन सबको भी सितंबर का वेतन चला गया है। बी ग्रुप का सितंबर तक का वेतन चला गया है।
और बाकी जो हमारे ए वर्ग के जो अधिकारी हैं उनका भी सितंबर का वेतन चला गया है। इसके और
लेकिन जो जिनकी अभी पूरी Salary अभी तक नहीं पहुंची है, क्योंकि हंगामा अभी रुकने वाला नहीं है, हड़ताल जो कर रहे हैं कर्मचारी वो सीधे तौर पर यही बात कर रहे हैं, जब तक इस बार हमारी पूरी Salary नहीं मिल जाती तब तक ये जो काम बंद हड़ताल है, हम यहाँ पर काम बंद इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि दिल्ली के अंदर जो सभी काम है जो निगम द्वारा कराए जाते हैं वो बंद है, तब तक ये काम बंद हड़ताल जारी रहेगी। तो जिनकी Salary अभी पूरी नहीं जारी हुई है उनको आप क्या आश्वासन देना चाहेंगे?
देखिए, मेरा सभी कर्मचारियों से फिर आग्रह है, उनसे निवेदन है कि काम हड़ताल से काम नहीं चलने वाला, जो काम चलेगा वो काम करने से चलेगा, क्योंकि काम होगा तो हमारा राजस्व आएगा। आज सभी जोनल ऑफिस पे लोग अपना संपत्ति कर जमा करने के लिए, कन्वर्जन जमा करने के लिए, अन्य जो लाइसेंस फीस है वो जमा करने के लिए खड़े हैं, लेकिन काम ना होने के कारण से वो राजस्व नहीं आ पा रहा। और भी हमारे जो अन्य राजस्व के हमारे जो वो हैं उनमें हमारे को समस्या आ रही है। तो मेरा निवेदन है कि ये जो महीना है हमारा, फरवरी का महीना है, हमारा मार्च का महीना है, हम सब उसका सदुपयोग करें और जल्द से जल्द ये घोषित करें कि जो आने वाले समय में स्कीम है उसका लाभ उठाएं। और अगर हमारा निगम कर्मी समय ठीक से काम करेगा तो हम आगे के वेतन की व्यवस्था कर पाएंगे। ये बात तो निश्चित है कि निगम के पास जो पैसा आता है वो सारा निगम कर्मियों के वेतन के लिए जाता है। जैसे
जेपी जी, आप कह रहे हैं कि Salary आपने निगम के पैसे से जो आपने राजस्व इकट्ठा किया है कुछ दिनों के दौरान, उसके ज़रिए जो, जो Salary है वो दी गई है, लेकिन आम आदमी पार्टी के जो नेता विपक्ष हैं विकास गोयल, उनका कहना है कि ये जो पैसा आया है वो दिल्ली सरकार ने दिया है निगम कर्मचारियों की Salary के लिए, लेकिन बीजेपी पार्टी अपनी पीठ थपथपाने के लिए वाह वाही लूट रही है।
देखिए, विकास गोयल जी को पूरी जानकारी नहीं है। अगर जो ट्रांसफर ड्यूटी का पैसा हमारा दिल्ली सरकार के थ्रू आता है वो मेरा अपना ही तो राजस्व है, वो वाया उनके वाया आता है। जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी टैक्स का पैसा आता है, जो हमारे अन्य जो ग्लोबल शेयर का जो पैसा आता है, तो वो जो हमारा उनके राजस्व में हमारा अपना जो राजस्व है जिसका हिस्सा उनके पास चला जाता है वो आएगा, तो वो तो पैसा मेरा अपना ही है। जो प्लान हेड का पैसा थर्ड क्वार्टर का आना है वो तो आना ही है। मैं विकास गोयल जी से आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ कि 938 करोड़ रुपए की जो घोषणा की गई थी कि सिर्फ और सिर्फ वेतन के लिए दिया जाएगा, वो 938 करोड़ रुपया कहाँ है? अगर आपने एजुकेशन का पैसा भेजा है, अगर आपने हेल्थ का पैसा भेजा है, अगर आपने सैनिटेशन का पैसा भेजा है, वो तो आपको देना ही था जनवरी के अंदर। इसके अलावा अगर आपने कुछ दिया है तो बताओ, मैं आपका धन्यवाद कर दूंगा।
मेयर जी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे जी, यानी कि जो तीन नौ सौ अड़तीस करोड़ की बात थी वो आ, Salary के नाम पर नहीं आया है, वो क्या लिखित में किस किस के नाम पर जो है वो जारी किया गया पैसा, वो जानना चाहेंगे।
देखिए, जो पैसा हमारा थर्ड क्वार्टर का पैसा आना था अलग अलग मद के अंदर, चाहे वो हमारा बीटीए है, चाहे हमारा हेल्थ है, चाहे हमारा एजुकेशन है, चाहे हमारा सैनिटेशन है, वो तो जनवरी के महीने में इनको देना ही है। उसकी वाहवाही किस बात की?
हम पैसा वो दिया जाएगा जो हमारा दूसरे क्वार्टर का रोक रखा है।
यानी Salary का कोई पैसा नहीं।
पैसा पैसा वो माना जाएगा जो तेरह हजार करोड़ रुपए उन पर बकाया है। अगर उसमें से दिल्ली सरकार कुछ देगी तो हम उनका धन्यवाद करेंगे, और हमारे अगर इसमें भी पैसे काट के भेजेंगे, दिल्ली सरकार ने इसमें भी हमारा पैसा काट लिया है, हम तो उनसे कहेंगे कि इसमें भी हमारा पैसा क्यों काट लिया। पैसा काटोगे तुम, पैसा लेट दोगे तुम, और फिर श्रेय भी लेना चाहोगे, श्रेय नहीं मिलने वाला। निगम के लोगों को आज जो पैसा हमारे पास इकट्ठा हुआ वो हमने वेतन के रूप में जारी कर दिया है। बाकी कर्मियों के वेतन की व्यवस्था जल्द से जल्द होगी और आने वाले समय में सारा बकाया क्लियर किया जाएगा।
गोयल भी मौजूद थे, आम आदमी पार्टी के विधायक हैं, उनके नेता थे, तो हम माना जा रहा था कि चर्चा होगी, अच्छी चर्चा होगी, लेकिन उनके विधायक होने के बाद भी चर्चा होने से पहले ही बैनर पोस्टर खड़े हो गए। आप लगातार ये बात कर कह रहे थे कि आप नीचे उतर जाइए, नीचे उतर जाइए, आपकी बात नहीं मानी। इसके बाद महापौर का भी एक अग्रेसिव जो चेहरा था वो देखने को मिला। आपने ना आओ देखा ना ताओ, और जितने भी निगम पार्षद थे सभी को आपने सस्पेंड कर दिया।
देखिए, ये पहली बार नहीं घट घट रही घटना। क्या आप बेंच पर चढ़ जाओ, आप प्ले कार्ड लेकर आ जाओ, आप बैनर लटका दो। पिछली बार भी जब हाउस हुआ था उस बार भी मैंने इनको सबको चेतावनी दी थी, जब इन्होंने हाउस के अंदर बैनर लटकाए थे और पैम्फलेट फेंके थे, हैंडबिल फेंके थे, पूरे हाउस के अंदर कूड़ा कूड़ा कर दिया गया था। जब भी मैंने इनको चेतावनी दी थी और उस दिन चेतावनी देकर छोड़ दिया था। आज फिर हाउस शुरू होने से पहले सब बेंचों पर चढ़ गए। ये सड़क थोड़ रहे हैं, ये सदन है और सदन की एक मर्यादा होती है, सदन की एक गरिमा होती है। ये आम आदमी पार्टी के विधायक, हमने कभी विधानसभा में इनको बेंचों पर चढ़े चढ़ते हुए नहीं देखा। अगर इनकी आदत में है तो अगला जो विधानसभा का सत्र हो तो सारे विधायक बेंचों पर चढ़ खड़े होकर के अपनी बात रखे। फिर तो हम
कितने दिन के लिए सस्पेंड किया आपने?
अभी उनको आज के सदर, आज के हाउस के लिए सस्पेंड किया था और अगले हाउसों में ठीक हो उसके लिए मैं उनको नोटिस जारी कर रहा हूँ, और अगर उसका जवाब सही आएगा तो उनसे कारण बताओ नोटिस उनको जारी किया जाएगा, उनका सही समय पे जवाब आएगा तो उस पर विचार किया जाएगा, और जवाब ठीक से नहीं आया तो अगले हाउस के लिए सस्पेंड कर देंगे।
गुड्डी देवी ने कचरा लेकर आई, जो कि कांग्रेस पार्टी की निगम पार्षद हुआ करती थी, वो कचरा लेकर आई और उन्होंने सदन में महापौर के टेबल के सामने फेंका। उसके बाद हमने देखा कि महापौर, डिप्टी महापौर, नेता सदन और तमाम जो पूर्व महापौर और जो नेता थे बीजेपी पार्टी के, वो उठकर आए और उन्होंने कूड़ा उठाया। हम जानना चाहेंगे कि आप सदन में से कूड़ा उठा रहे हैं, सड़क का कूड़ा कब तक उठेगा? सड़क का कूड़ा नहीं उठ रहा है। जनता हमारे हमारे को कमेंट के जरिए सवाल करती है कि नेता घर में बैठे हैं, हम घर से बाहर निकले, हमारे घर का बाहर कूड़ा जो पड़ा है उसको साफ करें।
देखिए, ऐसा नहीं है, मैं आपके माध्यम से जनता को बताना चाहता हूँ, रोज़ कहीं ना कहीं हम जाकर कूड़ा उठवाते हैं और हम सारी रात जगते हैं बहुत सी जगह से, लेकिन हम ऐसी स्थिति पैदा नहीं करना चाहते कि सफाई कर्मचारी और हमारा आमना सामना हो, एक टकराव टकराव की स्थिति पैदा हो, इसलिए हम उनके विजुअल और फोटो नहीं भेजते। लेकिन हमारे सभी पार्षद हम रोज़ कहीं ना कहीं सफाई अभियान चलाते हैं, लेकिन फिर भी हमारे जितना करने से सारे दिल्ली शहर का कूड़ा साफ नहीं होने वाला। आपके माध्यम से मैं सभी निगम कर्मी जो मेरे सफाई कर्मचारी हैं उनको कहना चाहता हूं कि आपकी समस्याओं का समाधान मैं निकालूंगा।
प्लीज़ कृपा करके आप सब आइए और हमारा साथ दीजिए।
तो ये थे महापौर जयप्रकाश जी, जो कि एक निवेदन भी कर रहे हैं कर्मचारियों से कि अब तक की जो राशि है आपके वेतन की वो जारी कर दी गई है, जो बचा कुचा वेतन है वो आपका जल्द ही रिलीज कर दिया गया है। ऐसे में महापौर ये निवेदन कर रहे हैं कि सभी अपने काम पर लौटे, लेकिन देखना ये होगा कि कर्मचारी कर्मचारी अपने काम पर कब लौटते हैं और दिल्ली की जो स्थिति इस वक्त गंदगी की वजह से और बदबू की वजह से खराब हो रही है, महामारी का रूप ले सकती है, वो कब तक दुरुस्त होती है। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। कैमरामैन सोनू के साथ मैं dimple bhardwaj, Delhi Darpan TV.
Latest खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें www.delhidarpantv.com। खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें इस नंबर पर।